Hello everyone, Prakash classes के BIHAR BPSC series में आप सबका स्वागत है। तो आइए चलते हैं introduction to Bihar part three पर। आज के क्लास में हम BIHAR की नदियों के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम BIHAR के उन सिटीज़ के बारे में जानेंगे जो नदी के तटों पर बसी हुई हैं। गंगा के तट पर पटना, BUXAR, भागलपुर और मुंगेर बसा हुआ है। याद रखिएगा कि गंगा के तट पर BIHAR के चार महत्वपूर्ण शहर बसे हुए हैं। सरयू के तट पर CHAPRA बसा हुआ है। सोन के तट पर डेहरी बसा हुआ है। PHALGU के तट पर गया बसा हुआ है। बूढ़ी गंडक के तट पर समस्तीपुर बसा हुआ है। क्यूल के तट पर लखीसराय और क्यूल बसा हुआ है। बागमती के तट पर DARBHANGA बसा हुआ है। गंडक के तट पर HAJIPUR, सोनपुर और मुजफ्फरपुर बसा हुआ है। हरोहर के तट पर सबीकपुर विलेज बसा हुआ है। यह विलेज लखीसराय डिस्ट्रिक्ट में है। चंदन के तट पर भागलपुर बसा हुआ है। अब हम पढ़ेंगे BIHAR के इम्पोर्टेंट रिवर्स, वो कहाँ से ओरिजिन करते हैं और BIHAR में वो कहाँ से एंटर करते हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। गंगा। गंगा का ओरिजिन गंगोत्री ग्लेशियर से होता है और ये BUXAR से BIHAR में एंट्री करती है। घाघरा। घाघरा का ओरिजिन नेपाल के NAMPADA में होता है और ये सारण से BIHAR में एंट्री करती है। गंडक। गंडक का ओरिजिन नेपाल और तिब्बत के मंगामत और कुटंग से होता है और ये त्रिवेणी से BIHAR में एंट्री करती है। बूढ़ी गंडक। बूढ़ी गंडक का ओरिजिन उत्तराखंड के सोमेश्वर हिल से होता है और ये वेस्ट चंपारण से BIHAR में एंट्री करती है। बागमती। बागमती का ओरिजिन नेपाल के महाभारत रेंज से होता है और ये सीतामढ़ी से BIHAR में एंट्री करती है। कमला। कमला का ओरिजिन नेपाल के महाभारत रेंज से होता है और ये MADHUBANI से BIHAR में एंट्री करती है। KOSI. KOSI का ओरिजिन नेपाल के सप्तकोशी से होता है और ये भीमनगर जो कि सुपौल में है वहाँ से BIHAR में एंट्री करती है।
महानंदा, महानंदा का ओरिजिन नेपाल के महाभारत रेंज से होता है और ये पूर्णिया से BIHAR में एंट्री करती है। KARMNASHA, KARMNASHA का ओरिजिन विंध्याचल रेंज से होता है और ये KAIMUR से BIHAR में एंट्री करती है। SONE, SONE का ओरिजिन मध्य प्रदेश के अमरकंटक से होता है और ये डेहरी से BIHAR में एंट्री करती है। पुनपुन, पुनपुन का ओरिजिन झारखंड के पलामू के चौराहा हिल से होता है और ये औरंगाबाद से BIHAR में एंट्री करती है। PHALGU, PHALGU का ओरिजिन छोटा नागपुर प्लेटो से होता है और ये गया से BIHAR में एंट्री करती है। स्टूडेंट्स, हमने BIHAR के रिवर बेसिन्स का ये मैप आपके लिए प्रोवाइड किया है। इसे ध्यान से अध्ययन कीजिएगा और इसे याद करिएगा। स्टूडेंट्स, इस मैप में आप देख सकते हैं कि गंगा BUXAR चौसा से BIHAR में एंटर करती है। ये BIHAR को लगभग दो भागों में विभाजित करती है। गंगा के लेफ्ट बैंक की ट्रिब्यूटरीज GHAGHRA, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला, बालन और महानंदा हैं। गंगा की राइट बैंक की ट्रिब्यूटरीज SONE, KARMNASHA, पुनपुन, PHALGU, किऊल और हरोहन हैं। एक और ख़ास बात यह है कि MAHATMA GANDhi SETU गंगा के ऊपर से जाती है और ये पटना में स्थित है। और दूसरा बघा चितौनी, ये भी ब्रिज गंगा के ऊपर से जाती है और ये भागलपुर में स्थित है। GHAGHRA या सरयू नदी गंगा नदी को CHAPRA में ज्वाइन करती है। स्टूडेंट्स, अब गंडक नदी को मैप पर देखिएगा। गंडक नदी उत्तर प्रदेश और BIHAR के बीच में एक बाउंड्री बनाती है। गंडक नदी गंगा नदी को HAJIPUR में ज्वाइन करती है। अब मैप पर बूढ़ी गंडक को देखिए। बूढ़ी गंडक का दूसरा नाम सिकराहा भी है। बूढ़ी गंडक बिसंभरपुर से, जो कि वेस्ट चंपारण में स्थित है, वहाँ से BIHAR में एंट्री करती है और ये गंगा नदी को KHAGARIA में ज्वाइन करती है। अब KOSI को मैप पर देखिए। KOSI तिब्बत से ओरिजिनेट करती है और इसका दूसरा नाम अरुण KOSI भी है। इसके छह ट्रिब्यूटरीज हैं, इस वजह से इसे सप्तकोशी भी कहते हैं। ये हनुमान नगर नेपाल से BIHAR में एंट्री करती है और गंगा नदी को कुर्सेला, जो कि KHAGARIA डिस्ट्रिक्ट में है, वहाँ से ज्वाइन करती है। अब कमला नदी को मैप पर देखिए। कमला नदी जयनगर MADHUBANI से BIHAR में एंट्री करती है। कमला नदी की इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज ढौरी, सोनी, बालन और त्रिशूला हैं। अब महानंदा को मैप पर देखिए। महानंदा BIHAR के पूर्णिया और कटिहार में बहती है और ये गंगा को बांग्लादेश के नवाबगंज डिस्ट्रिक्ट में ज्वाइन करती है।
अभी तक हमने सारे नॉर्थ BIHAR के रिवर्स के बारे में बता दिया। अब हम साउथ BIHAR के रिवर के बारे में जानेंगे। सबसे पहले सोन है। सोन अमरकंटक से ओरिजिन करती है और ये गंगा को पटना के मनेर में ज्वाइन करती है। अब मैप पर पुनपुन को देखिए। पुनपुन पलामू डिस्ट्रिक्ट के चौराहा हिल से ओरिजिनेट करती है और ये गंगा को FATUA में ज्वाइन करती है। अब मैप पर Phalgu नदी को देखिए। Phalgu नदी छोटा नागपुर प्लेटो से ओरिजिन करती है और इसका दूसरा नाम निरंजना भी है। इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है मोहना, जो कि BODH GAYA में इसे ज्वाइन करती है। अब मैप पे KARMNASHA नदी को देखिए। KARMNASHA नदी विंध्याचल हिल्स में ओरिजिन करती है और ये गंगा को चौसा में ज्वाइन करती है। चौसा BUXAR में स्थित है। KARMNASHA नदी उत्तर प्रदेश और BIHAR के बीच में एक बाउंड्री भी बनाती है। अब हम BIHAR के उन सिटीज़ को देखेंगे जो दो नदियों के तट पर बसे हुए हैं। CHAPRA गंगा और GHAGHRA के तट पर बसा हुआ है। HAJIPUR गंगा और Gandak के तट पर बसा हुआ है। Khagaria गंगा और बूढ़ी Gandak के तट पर बसा हुआ है। कुर्सेला जो कि Khagaria में स्थित है, गंगा और Kosi के तट पर बसा हुआ है। FATUA गंगा और पुनपुन के तट पे बसा हुआ है। मनेर गंगा और सोन के तट पर बसा हुआ है। नवाबगंज जो कि ऐसे तो बांग्लादेश में आता है, गंगा और महानंदा के तट पर बसा हुआ है। तो दोस्तों, इसी के साथ हम आज का क्लास यहीं समाप्त करते हैं। Do watch our other series for a complete study package at Prakash classes. Please like, subscribe and share our videos and provide your valuable feedback through comments. Thank you.